शेक जैसे गई लोग मरने के बाद अपने ओर्गिन्स वगरा जैसे आईज या फिर ये सब मेडिकल कॉलेज में डोनेट पर देते हैं तो ऐसा करने कैसा है शेक? जी शेक बहन का सवाल जिसम के आज़ा को डोनेट करने के बारे में है इसकी कई एक सूरत होती है लेकिन बहन ने सिर्फ एक सूरत के बारे में सवाल किया है तो हम उसी के बारे में बात करेंगे वो सूरत ये है कि कोई इनसान अपने मरने से पहले ये कह दे कि जब मैं मर जाओंगा तो मेरे जिसम का फला हिसा मेरी आख या मेरा दिल या मेरी किजनी या कोई भी हिसा मैं फला हास्पिटल में डोनेट कर रहा हूं या फला शक्स को दे रहा हूं तो क्या उसका ऐसा करना स कि वलकद कर्नमना बनी आदमा हमने इनसान को मकर्नम बनाया है और मकर्नम बनाने का तकादा ये है मकर्नम होने का तकादा ये है कि उसके जिस्म के साथ कोई छेड़ छाड़ ना किया जाए उसके जिस्म के साथ हाँ अगर उसके फाइदे में है अपने फायदे में जैसे आपरेशन वगरा होता है तो ये उसके अपने फायदे में है तो ये जिसम की तक्रीम है अगर उसका इलाज किया जा रहा है जिसम का तो लेकिन अगर इलाज नहीं किया जा रहा है तो उसके जिसम से छेड़ छाड़ ना किया जाए, काट पीच ना किया जाए इसलिए जंगों वगेरा तक में मुसला करने से मना किया गया है किसी को कतल कर दिया आपने जंग में, हालत जंग में दुस्मन को अगर आपने कतल कर दिया, तो उसका मुसला करना ये मना है, मुसला मतलब उसके आजा को टुकड़े टुकड़े कर देना तो ये इसी लिए है कि इनसान को अल्लाह रबुलालवीन ने मुकर्रम बनाया है बेगेर किसी फाइदा के उसके जिस्म के साथ छेड़ चाड़ ना किया जाए तो ये पहली बात दूसरी बात ये है अगर इनसानी जिस्म को डोनेट करने से उसका अपिया देने से किसी की जान बच रही है या किसी का बहुत बड़ा फाइदा होने वाला है तो उल्मा ने इसे जाइज परार दिया है इसकी वज़े ये बताई है कि जिन्दा इनसान की जान की मसलहत ये मुर्दा इनसान के जिस्म से बड़ी है और जब दो मसलहतें एकठा होती है हमारी शरीयत में काइदा है कि अगर दो मसलहतें एकठा हो जाएं तो जो बड़ी मसलहत है उसको मुकद्दम किया जाएगा पहले बड़ी मसलहत को हासल किया जाएगा तो किसी जिन्दा इंसान की जान को बचाना ये किसी मुर्दा इंसान के जिस्म का इहतराम करने से बड़ा है तो अगर उसके आजा डोने करने से किसी की जान बच रही है कोई अंधा है उसको आँख मिल जा रही है कोई बहुत सख्त बीमार है किद्नी लगाने से उसकी सेहस्ता ही हो जा रही है तो ऐसी सूरत में जायज है इंशालला इसमें कोई इश्काल नहीं है लेकिन जब बड़ी मसलहत हो तब और डाक्टरों की तीम ने बता दिया हो कि हाँ आपका जिसम इसकाबिल है कि आप डोनेट कर सकते हो दूसरों को